ओम शांति। आज आपका 128वें दिन का ईश्वरीय वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा या बाबा या निराकार पिताश्री हमें इस धरती पर आकर के ब्रह्म तन में प्रवेश करके हमें ज्ञान देते हैं। अब आप सोचेंगे ब्रह्म तन में आके क्यों? परमात्मा कभी भी किसी की कोख से जन्म नहीं लेते, माँ की कोख से। ये तो हमें पता है, परमात्मा को हम अजन्मा अभोक्ता कहते हैं। परमात्मा सदा ही निराकार और निराकारी दुनिया में रहते हैं और उस दुनिया में कोई भी भोगना नहीं होती, वहाँ पे हम मुक्त होते हैं। तो परमात्मा सदा मुक्ति में रहते हैं। लेकिन जब हम आत्माएँ कलयुग के अंत में दुखी हो जाती हैं और परमात्मा को पुकारती हैं चारों तरफ़ से, सारे धर्म की आत्माएँ पुकार रही हैं आज अगर आप देखें तो। क्यों? क्योंकि दुख बहुत है। तो परमात्मा कहते हैं, जब तुम पूज्य से पुजारी बन जाते हो, पूज्य तब थे जब हम स्वर्ग में थे धरती पर, हमें भगवान को याद करने की ज़रूरत नहीं थी, किसी चीज़ की कमी नहीं थी। और आस्ते आस्ते क्या हुआ? स्वर्ग नर्क में परिवर्तन होना शुरू हुआ आस्ते आस्ते। हमारे काम बुरे होने शुरू हुए। स्वर्ग नया घर था, ये घर पुराना होना शुरू हुआ। तो हमने विकर्म करने शुरू किए और हमारी आत्मा की ताकत, प्योरिटी खत्म हो गई। जिस कारण से हम परमात्मा कहते हैं, प्रभु हमें वापस ले चलो। तो जब तक हमारे अंदर प्योरिटी नहीं रहेगी, हमारे अंदर औरों के प्रति घृणा, नफरत रहेगी या अपने प्रति रहेगी या परिवार के साथ में हमारा सुख शांति नहीं बढ़ेगा, तब तक परमात्मा कहते हैं तुम पवित्र नहीं होगे और तुम वापस लौट नहीं सकते, क्योंकि वापस केवल परम पिता परमात्मा के पास पवित्र आत्मा लौट सकती है। तो परमात्मा इस धरती पे आकर के हमें ज्ञान देते हैं कि हम पूरे दिन में क्या क्या चीज़ें फॉलो करें और क्या करने से हमें फ़ायदा है। तो देखें आज बाबा कहते क्या परमात्मा फरमान क्या है। बाबा वरदान कहते हैं फरमान की पालना। फरमान मतलब परमात्मा का जो ऑर्डर है उसकी पालना द्वारा सर्व अरमानों को, सारे जितने अरमाने हैं हमारे और जितने डिजायर्स हैं हमारे, उनको खत्म करने वाले माया प्रूफ भवा। तो जब तक हमारे अंदर डिजायर्स रहेंगे, इच्छाएँ रहेंगी, तो वो इच्छाएँ हमें अच्छा बनने नहीं देंगी। मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे इस इंसान से ऐसे चाहिए, ये इंसान मेरे साथ में ऐसे बातें करे, ये इंसान मेरी ये बात माने, ये इंसान मेरी बात नहीं मानता है तो तब तक मैं खुश नहीं होंगी या होऊंगा। तो परमात्मा कहते हैं ये सारे अरमान हैं, तो तुम परमात्मा के फरमानों को मान नहीं पाओगे। फरमान की पालना द्वारा सर्व अरमानों को खत्म करने वाले माया प्रूफ भवा। तो माया तो हम जानते हैं, माया मतलब हमारे अंदर की जो भी कमजोरियां हैं उनको माया कहा जाता है। तो माया में हमारे अंदर क्रोध होगा, अहंकार होगा, ईर्ष्या होगी, घृणा होगी, आलस्य अलबेलापन होगा, ये सारी चीज़ें हमारे अंदर माया है जो हमारी कमजोरियां हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि अगर आप अमृत वेले से विस्तार में चलें, अमृत वेले से लेकर रात तक तो सुबह दो से पाँच के बीच का समय, उसको कहते हैं अमृत वेला, जहाँ पर परमात्मा कहते हैं कि उस समय तुम राम सिमरो। तो राम कौन? परमात्मा को राम कहते हैं। परमात्मा ही राम है, रामचंद्र नहीं। तो परमात्मा कहते हैं, अमृत वेले से लेकर रात तक दिनचर्या में जो भी फरमान मिले हुए हैं कि सुबह से लेकर रात तक आपको क्या क्या ऑर्डर्स फॉलो करने परमात्मा के, और वो ऑर्डर्स किसके लिए हैं? वो हमारे सुख शांति के लिए हैं, हमारे मन की स्टेबिलिटी के लिए हैं, स्थिरता के लिए हैं। उसी प्रमाण <clears throat> अपनी वृत्ति, जो हमारी वृत्ति मतलब हमारा जो एटीट्यूड है अपने प्रति, औरों के प्रति, अपने कार्य के प्रति, जिसमें कि हम आलस्य ना दिखाएँ, अलबेलापन ना दिखाएँ, किसी के साथ में तुलना ना करें अपनी, किसी के साथ में घृणा ना करें, वो वृत्ति होनी चाहिए। दृष्टि, सबको एक समान देखना, स्त्री पुरुष को एक समान देखना, सबको हमें एक परमात्मा की दृष्टि से देखना, सबके अंदर गुण देखना, अवगुण ना देखना। संकल्प, कैसे संकल्प होने चाहिए हमारे? एक तो हम सोचते हैं सकारात्मक संकल्प, नकारात्मक संकल्प। परमात्मा कहते हैं पवित्र संकल्प, अपवित्र संकल्प भी होते हैं कुछ। तो परमात्मा कहते हैं कि दृष्टि अगर गलत है, संकल्प अगर आपके गलत हैं, और स्मृति परमात्मा की याद में रख के कर्म कर रहे हैं कि लोभ में आके कर्म कर रहे हैं, अहंकार में आके कर्म कर रहे हैं, परमात्मा की याद में रख के कर्म करने से ना लोभ होगा, ना अहंकार होगा, ना घृणा होगी, ना ईर्ष्या होगी, ना क्रोध आएगा। तो जो भी कार्य करना, मैं करा, मैंने करा, मैंने ही ठीक करा, मेरा आइडिया, मैं ही सब कुछ ठीक। परमात्मा कहते हैं ये स्मृति राइट स्मृति नहीं है। फिर सर्विस, सर्विस भी कैसे करनी, जैसे हमने कल के वरदान में सुना कि हमें निष्काम सेवाधारी बनना है। ना मुझे नाम, मान, शान, ना कोई मेरी कोई स्तुति करे मेरी, कोई मेरी वाह वाह करे, कितना अच्छा बोला, कितना अच्छा सुना, कितना अच्छा देखा, कितना अच्छा धन आपने दान करा, किसी चीज़ की मुझे सर्विस में इच्छा ना हो। और संबंध भी चेक करो अपने कि पूरे दिन में कैसे संबंध में आते हो, मतलब से संबंध में आते हो किसी से, या किसी से कुछ लेना देना है तब संबंध में आते हो, या ईश्वरीय संबंध में आते हो कि किसी से आप इसलिए बात करते हो, फोन भी उठाते हो इसलिए ताकि आप किसी न किसी तरीके से उस आत्मा को परमात्मा के बारे में कुछ बता पाओ, या उसके जो दुख है, अशांति है, जो उलझन में वो आत्मा, उसके लिए आप संबंध में आओ, संपर्क में आओ उस आत्मा के, और उसके मन के अंदर सुख, शांति, चैन फैलाओ। ये नहीं कि आपको कुछ मतलब पड़ा तब आपने फोन किया। परमात्मा कहते हैं दुनियावी तरीके से सोचना बंद कर दो, अब परमात्मा और परमात्मा की सेवा कैसे करनी है दुनिया में, उस तरीके से सोचो। तो परमात्मा की सेवा मतलब परमात्मा की सेवा नहीं, परमात्मा की सेवा मतलब परमात्मा जो हमें सेवा दी हुई है वो कैसे करना।
तो बाबा कहते हैं, जो हर संकल्प, हर कदम फरमान को पालन करते हैं तो परमात्मा जो ऊपर फरमान अभी बताया हमने, उसको जो हम पालन करते हैं, उनके सब अरमान खत्म हो जाते हैं। उनको किसी से कुछ चाहिए नहीं होता, किसी व्यक्ति से, किसी आत्मा से चाहिए नहीं होता। परमात्मा कहते हैं, जब इच्छाएँ होती हैं, किसी से कुछ चाहनाएँ होती हैं तो हम चाह करके भी अच्छे बन नहीं पाते, क्योंकि इच्छा मात्रम अविद्या, इच्छा को अविद्या कहते हैं, लैक ऑफ़ विजडम कहते हैं, विवेक की कमी कहते हैं। तो जितनी इच्छाएँ होंगी, उतना विवेक हमारे अंदर कम होता जाएगा। फिर परमात्मा कहते हैं, अगर अंदर में पुरुषार्थ का व सफलता का अरमान भी रह जाता है कि मेरे को पुरुषार्थ करना है, मुझे ये करना है, अरे मुझे पवित्र बनना है, मेरी दृष्टि ठीक करनी है, मेरे संकल्प ठीक करने हैं। अगर परमात्मा कहते हैं ये भी पुरुषार्थ का या सफलता पानी है मुझे, इसका भी अगर अरमान रह जाता है तो ज़रूर कहा ना कहा कोई ना कोई फरमान पालन नहीं हो रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं हम कोई ऑर्डर फॉलो नहीं कर रहे हैं, जिस कारण से हमारे अंदर सुख शांति महसूस नहीं हो रही और हम सोच रहे हैं नहीं मुझे ये करना है, मुझे मन को शांत करना है, मुझे मुरली पढ़नी है, अरे मुझे मेडिटेशन करनी है। तो परमात्मा कहते हैं कि कहीं ना कहीं हम चंचल हैं और हम फरमान को पूरा सुबह से लेकर रात तक फॉलो नहीं कर रहे हैं, इसलिए क्या है हमारे अंदर अरमान रह जाते हैं। तो जब भी कोई उलझन आए, इस प्रकार से उलझन जब आती है, आज ये नहीं किया, हाय उसके कारण ये नहीं हुआ, अरे उसने ऐसे बोल दिया इसलिए ये नहीं हुआ, इसलिए मेडिटेट नहीं कर पाया कर पाई, उसकी वजह से ये हुआ। परमात्मा कहते हैं ये सारी चीज़ों को ख़त्म करना है तो परमात्मा कहते हैं सुबह से लेकर रात तक के ऑर्डर्स जो दिए हैं उनको फॉलो करो। तो जब भी कोई उलझन आए तो चारों ओर से चेक करो, है ना? चारों ओर से क्या चेक करना है? ज्ञान, योग, धारणा, सेवा। ज्ञान में कुछ कमी हुई, योग मतलब परमात्मा की याद पूरे दिन नहीं करी हमने, जो परमात्मा का ऑर्डर है। धारणा कि परमात्मा ने जो बताया कि औरों की बुराइयां ना देखो, जो कि एक सिर्फ एक छोटा सा पॉइंट है, जो कि परमात्मा ने हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई हुई हैं, वो सारी चीज़ों में कहीं ना कहीं कोई कमी आ गई। तो बाबा कहते हैं इससे माया प्रूफ स्वतः बन जाएंगे, चेक करो और चेंज करो, कहाँ कमी रह गई, कहाँ हमने ऑर्डर को फॉलो नहीं किया, क्या चीज़ में हमने गलती कर दी। क्योंकि माया प्रवेश कर देती, कोई भी दरवाज़ा गलती का अगर खुला रह जाए तो माया, माया मतलब काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, घृणा, ईर्ष्या, नफरत, किसी ना किसी तरीके से हमारे अंदर हावी हो जाते हैं, हमारे मन के अंदर संकल्पों के रूप में। तो बाबा कहते हैं इनको चेक करो और चेंज करो और मेरे ऑर्डर्स को फॉलो करो। और रात को सोने से पहले डायरी लिखो। डायरी में जैसे कि एक बिजनेसमैन क्या लिखता है, आज प्रॉफिट इतना हुआ, आज इतना लॉस इतना किया, तो वैसे ही तुम अपने कर्मों का प्रॉफिट लॉस का खाता बनाओ, एक किताब लिखो, एक डायरी मेंटेन करो, जो कि रात को सोने से पहले लिखो। तो ये सारी चीज़ें आज वरदान में परमात्मा में कहते हैं, इसको अगर हम फॉलो करें तो हमारे अंदर सुख, शांति, सफलता सब आ जाएगी। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान, आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, आप घर में सेफ रहें। ओम शांति।